एक स्त्री के सुंदरता के पीछे पागल एक लड़के की कहानी। नमस्कार, जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा। दोस्तों, आज की वीडियो, आज का ये प्रसंग बड़ा ही मोटिवेट कर देने वाला है, बड़ी ही शिक्षाप्रद कहानी है। आपसे निवेदन है, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन घंटी वाला बटन भी दबा दें ताकि जो भी वीडियो अपलोड करें उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच सके, आप किसी भी जानकारी से वंचित न रह सको। दोस्तों, भगवान स्वयं पूरे विश्व की रचना किए हैं। हम जानते हैं कि भगवान के विशेष इन दो रचनाओं में सबसे ज़्यादा सुंदर कौन है, पुरुष या स्त्री। दोस्तों, आज की ये कहानी आपके दिल को छू लेने वाली है, रूह रूह को छू लेगी। आइए कहानी शुरू करते हैं। एक छोटे से गांव में एक उमेश नाम का लड़का रहता था। परमात्मा ने इसे बहुत ही सुंदर बनाया था, सुंदर रूप से नवाजा था। वह अभी जवान ही था। जवानी की पहली सीढ़ी पर वह कदम रख चुका था और यह तो आप जानते ही हैं दोस्तों कि यह अवस्था कितनी रौनक का भरी होती है। ये मन का भमरा सुंदर सुंदर फूलों पर बैठना चाहता है। उमेश को स्त्री ही संसार की सबसे सुंदर वस्तु लगती थी। सुंदर स्त्री के जात को देखकर उसका मन उसके बस में नहीं रहता था दोस्तों, और वह अपने आप को खो बैठता था। उसके नज़रों में सुंदर स्त्री ही संसार में कोमलता, मिठास और सजावट की प्रतिमूर्ति थी। जुबान पर स्त्रियों का नाम आते ही उसकी आंखें जगमग उठती थीं, कान खड़े हो जाया करते थे। मानो ऐसा था जैसे किसी स्वाद लेने वाले रसिक ने कोई सुंदर गाना सुन लिया हो। उसने यहाँ तक एक सुंदर स्त्री की मन में कल्पना करके उसकी मूर्ति को अपने मन में बिठा लिया था। दोस्तों, हर कुंवारी व्यक्ति का यह सपना रहता है कि उसकी होने वाली धर्मपत्नी बहुत सुंदर हो। उसका ऐलान यही रहता है कि उसका रंग रूप अच्छा हो, ऐसा यौवन हो। सभी अपने अपने कल्पना के अनुसार अपने लिए एक बहुत ही सुंदर स्त्री की तस्वीर अपने हृदय में बसा कर रखते हैं। दोस्तों, चाहे लड़की हो या वो लड़का हो, हर व्यक्ति अपने सपनों में एक सुंदर राजकुमार या राजकुमारी को सोच कर रखते हैं। वैसे कल्पना में तो हर व्यक्ति सुंदर चीज ही सोचता है, चाहे स्वयं कितने ही कुरूप क्यों ना हो।
उमेश बाबू भी हर वक्त अपने मन में एक खूबसूरत लड़की की तस्वीर बनाकर रखे हुए था। सोचता था कि मेरी होने वाली धर्मपत्नी बहुत सुंदर होगी, उसका कोमल बदन बिल्कुल फूलों की तरह ही होगा, कोमल होगा, कोयल जैसी बोली होगी, हिरनी जैसी आंखें होगी, चंद्रमा जैसा चेहरा चमकता होगा, बड़ा सुंदर मुखड़ा होगा, उसके पूरे शरीर का ढांचा एकदम मन को मोह कर देने वाला होगा। इस तरह वह अपनी जीवन संगिनी के बारे में कल्पना कर करता रहता था। धीरे धीरे दोस्तों वह वक्त आ गया, स्कूल शिक्षा पूरी हो गई और अब उसके लिए रिश्ते भी आने लगे, शादी वाले आने लगे। एक दिन उमेश के मामा उनके लिए एक रिश्ता लेकर के आए और शादी तय हो गई। उमेश बाबू ने अपने घर वालों से कहा, मैं पहले लड़की को देखना चाहता हूँ, यदि मुझे लड़की पसंद होगी तभी मैं विवाह करने के लिए राजी हूँगा। तब उसके मामा ने कहा, बेटा लड़की के तरफ से तुम बेफिक्र होकर के लड़की हमने देखी है, क्योंकि हम तुम्हारे मामा हैं और लड़की सुंदरी होगी, उसी के साथ हम तुम्हारी शादी करेंगे। लड़की हकीकत में काफी काफी ज्यादा सुंदर है। दोस्तों, मामा के मुख से लड़की की प्रशंसा सुनकर के उमेश बाबू को लगा, चलो यदि अगर मामा कहते हैं तो लड़की जरूर खूबसूरत ही होगी। और फिर उमेश बाबू ने शादी के लिए हाँ बोल दिया। दोस्तों, विवाह की मुहूर्त आई तब उमेश बाबू पूरे धूमधाम से बारात लेकर के आए और दुल्हन भी आभूषण से सजक मंडप पर आई, सज कर मंडप पर आई। उमेश बाबू की नजरें दुल्हन की ओर थीं। उसे घूंघट में चेहरा तो दिखाई नहीं, मगर हाथ पैर की उंगली दिखाई दे रही थी। मेहंदी से सजे हाथ पैर बहुत गोरे और सुंदर लग रहे थे। उसे देखकर उमेश बाबू अपने मन में फूले नहीं समा रहे थे। दोस्तों, वह सोचने लगे कि जब दुल्हन की हाथ पैर की उंगलियां इतनी सुंदर हैं तो दुल्हन इतनी सुंदर होगी। अब विवाह का कार्यक्रम संपन्न हुआ, वधू की विदाई हुई। डोली में बैठ कर के दुल्हन ससुराल जाने जाने को चली। उमेश बाबू की खुशियां बढ़ती चली जा रही थीं। दोस्तों, हर किसी के मन में शादी की एक अलग ही उमंग होती है। वह यह सोच रहे थे कि काश एक बार दुल्हन का चेहरा देखने को मिल जाता तो इच्छा पूरी हो जाती। चलते चलते रास्ते में कहारों ने जब पालकी रोकी और जलपान करने लग गए, इतने में उमेश बाबू को मौका मिल गया। वह चुपके से पालकी के पास गया और जब दुल्हन अपना घूंघट हटाकर पालकी से बाहर झांक रही थी और तभी उमेश की निगाह दुल्हन के चेहरे को देखती है। चेहरा देखकर के उमेश को ऐसा लगा, ऐसा महसूस हुआ जैसे चोरों ने उनका सब कुछ लूट लिया हो। उमेश की दुल्हन सुंदर नहीं थी जितनी उसने कल्पना की थी। वह हर पल जिस रूप की कल्पना करता रहता था वो उसके बिल्कुल विपरीत थी, उल्टा हो गया। बहुत मोटी थी, चिपटी नाक थी, फूले हुए गाल थे, वो एकदम दिखने में कुरूप थी। रंग तो गोरा था पर छवि एकदम भयानक। दोस्तों, दुल्हन का कुरूप चेहरा देख करके उमेश बाबू की सारी खुशी नष्ट हो गई। वह मन ही मन खुद को कोसने लगा, इसे भला मेरे ही गले पड़ना था, दुनिया में इसे और कोई नहीं मिला। वो उमेश सोच रहा है। उमेश को अपने मामा पर बहुत गुस्सा आ रहा था। दोस्तों, उन्होंने लड़की की तारीफों के पुल बांधकर रख दिए थे, उसे शादी के लिए राजी किया था। सोचने लगा, अगर इस समय मामा यहाँ होता तो मैं उससे लड़ाई कर बैठता और उससे बहुत पीटता। अब तो विवाह हो चुका है, अब मैं कर भी क्या सकता हूँ। मेरे सारे अरमानों पर पानी फिर गया। मेरे मामा ने मेरे साथ बहुत बुरा किया। इस कुरूप के साथ मैं कैसे रहूंगा, कैसे इसके साथ जीवन काटूंगा। इसे तो देखने से ही घृणा होती है। ऐसी भयानक रूप वाली स्त्रियां भी दुनिया में मौजूद हैं। अरे वाह, मुझे तो आज पता चला है। हे भगवान, क्या तुम्हें मेरे ही ऊपर संकट गिराना था? दुनिया में कितनी सुंदर सुंदर मुख वाली स्त्रियां हैं, लेकिन आप मेरे लिए किसी कुरूप को ढूंढ कर रखे थे। उमेश अपने ही किस्मत को कोस रहा था। उमेश को ऐसा लग रहा था जैसे उसने विवाह नहीं किया, बल्कि जैसे नरक में घुस गया हो। घर पहुंचकर उमेश ने अपनी पत्नी को खूब खरी खोटी सुनाया, मामा को खूब फटकारा, अपने माँ बाप से झगड़ने लगा। जब इतने पर भी उसका गुस्सा शांत नहीं हुआ तो घर छोड़कर कहीं भागने का विचार बनाने लगा। दोस्तों, उसने अपनी पत्नी पर गुस्सा भी आता और दया भी आता। इस बेचारी का क्या दोष है, इसने तो जबरदस्ती मुझसे विवाह नहीं किया है। लेकिन यह दया भाव भी उसके मन से घृणा को नहीं हटा सका।
वह जैसे ही अपनी पत्नी को देखता था उसका मन घृणा से भर जाता। पत्नी अपने पति को रिझाने के लिए नए नए काम करती थी, अच्छे से अच्छे कपड़े पहनती थी, तरह तरह के बालों को बांधती थी, चोटियां बनाती थी, श्रृंगार करती थी, घंटों शीशे के सामने खड़े होकर के अपना चेहरा सजाने में लगी रहती थी। लेकिन वह उमेश बाबू के मन में कोई फर्क नहीं ला सकी, दिल में जगह नहीं बना सकी। वो चाहती थी कि मैं पति को प्रसन्न करूं, उनकी सेवा करूं, उनके मन की घृणा को खत्म कर दूं। वह अपने पति को प्रसन्न करने के लिए मौका खोज ही रही थी, लेकिन पति को उसके रूप रंग से इतनी नफरत थी कि वह हमेशा अपनी पत्नी के नजरों से बच के घूमते थे। दोस्तों, अगर कभी आमना सामना भी हो जाता था तो उमेश के मुंह से ऐसी जली कटी बातें निकलती थीं कि वह बेचारी रोती हुई चली जाती थी। दोस्तों, एक लड़की अपनी सगे संबंधी को छोड़ करके अपने पति के घर आती है और यदि वह भी पत्नी को भाव ना दे तो उस बेचारी का मन कैसे लगेगा, कैसे वह अकेले अपना जीवन काटेगी। यही हाल उमेश बाबू की पत्नी का था। दोस्तों, वह अपने आप को दर्पण में देखकर खूब रोती थी, बहुत दुखी होती थी। वह अपने मन की बात भी कहे तो कहे किससे, हर हमेशा अपने आप को कोसती रहती थी। उधर उमेश आठ दिन तक घर पर नहीं आता था। दोस्तों, जब उमेश बाबू दूसरी स्त्रियों को देखता था तो उसका मन अंदर से ही रोने लग जाता था। वह इस परिस्थितियों में अपना मन लगाने लगा। वह यह भूल जाना चाहता था कि उसका विवाह हो चुका है। उधर बेचारी उसकी मासूम सी पत्नी घर में बैठी अपने पति के दर्शन के लिए तरसती थी। दोस्तों, लेकिन उमेश घर पर आना ही छोड़ रखा था, आता ही नहीं था, कभी कभी आता था। वह पूरे दिन अपने मित्रों के साथ मजे में रहता था। उसकी पत्नी जब कभी घर से बाहर अपने पति की खिड़की से देखती थी तो वह तड़प तड़प कर रह जाती थी। एक दिन उमेश बाबू जब खाना खाने के लिए घर पर आए तो उसकी पत्नी ने पूछा, आज अब तो आपके दर्शन भी नहीं होते मेरी वजह से, अपने तो आपने तो घर को भी छोड़ दिया है। उमेश ने मुंह घुमाकर उत्तर दिया, क्या बताऊं, नौकरी की तलाश में इधर उधर भागना पड़ता है, इसलिए घर पर नहीं आ पाता हूं। पत्नी बोली, मैं जानती हूं आप घर पर क्यों नहीं आते हो, आपको मेरा चेहरा बिल्कुल पसंद नहीं है। आप एक काम क्यों नहीं करते, आप किसी डॉक्टर से मेरी सूरत क्यों नहीं बनवा देते? मैंने सुना है डॉक्टर चेहरा बदल देते हैं। पत्नी ने कहा, क्यों तुम व्यर्थ की बकवास कर रही हो, जो काम भगवान नहीं कर सकता वह मनुष्य क्या करेगा? पत्नी ने बड़ा सुंदर जवाब दिया, अच्छा, यह बात आपको सोचनी चाहिए कि भगवान की गलती की सजा मुझे क्यों दे रहे हो? आपने मुझे दूध से मक्खी की तरह निकाल कर दूर फेंक दिया है। संसार में ना जाने कितने ही कुरूप लड़कियां हो गईं, फिर भी उसे कुंवारी नहीं बैठाया जा सका। उसका भी कहीं ना कहीं विवाह हो ही जाता है, पर उसका पति भले ही उसे ना चाहे लेकिन दूध से मक्खी की तरह निकाल कर नहीं फेंकता। फिर उमेश अपनी पत्नी पर क्रोध करता हुआ वहां से चला गया। दोस्तों, वह पूरे दिन दोस्तों के साथ सैर सपाटा करता था, रात को भी घर नहीं आता था। एक दिन उसकी पत्नी चिंता में बीमार पड़ गई, लेकिन उमेश उसे देखने तक नहीं आया। वह यह चाहता था कि काश यह मर जाती तो अच्छा रहता, कम से कम गले की आफत तो टल जाती। फिर कहीं अच्छी सी खूबसूरत और प्यारी लड़की देख करके अपनी मनपसंद का विवाह कर लूंगा। इस तरह से उमेश अपनी पत्नी से दूर रहने लगा था। दोस्तों, उमेश वासनाओं की जाल में उलझ गया था, धन की बर्बादी करने लगा, सुंदर युवतियों में अपने मन को लगाने लगा, विषय भोग में लिप्त होकर धन, बल और बुद्धि को नष्ट करने लगा। धीरे धीरे उमेश का चेहरा पीला पड़ गया, शरीर पर कमजोरी आने लगी। दोस्तों, पसलियां हड्डियां दिखने लगीं, आंखों के नीचे गड्ढे पड़ गए, चेहरे का रंग भी उड़ चुका था। किसी भयंकर रोग के लक्षण दिखने लगे। एक दिन उमेश की पत्नी पति के विचारों में बरामदे में लेटी हुई थी। कई दिनों से उसकी पत्नी ने उमेश की सूरत नहीं देखी थी। उसने डरते डरते किसी के हाथों से उसे बुला लिया। सोचने लगी, आएंगे तो वैसे भी नहीं, कहने में क्या जाता है। किसी ने जाकर के उमेश को बताया कि तुम्हें तुम्हारी पत्नी बुला रही हैं। आज उमेश ने उमेश के मन में कुछ दया का भाव था। वह जाकर पत्नी के सामने खड़ा हो गया। जब उमेश की पत्नी ने उमेश के चेहरे को देखा तो वह चौंक गई। उमेश बहुत कमजोर हो चुका था, चेहरा पहचान में नहीं आ रहा था। दोस्तों, उसकी पत्नी पूछने लगी, तुम बीमार क्यों हो? तुम तो मुझसे भी ज्यादा कमजोर हो गए हो। उमेश कहता हुए कहने लगा, मेरी जिंदगी में अब रखा ही क्या है जिसके लिए मैं जीने की फिक्र करूं। उमेश की पत्नी बोली, चिंता करने से कोई इतना कमजोर नहीं हो जाता। तुम्हें कोई बीमारी है, तुम इसका इलाज क्यों नहीं कराते? इतना कहकर उसने पति का दायां हाथ पकड़ करके चारपाई पर बैठा दिया। उमेश ने भी अपनी हाथ छुड़ाने का प्रयास नहीं किया। उसका स्वभाव आज नरम लग रहा था उसकी पत्नी को। उसकी बातों में क्रोध और अकड़ नहीं थी, उसकी आंखों में आंसू थे। दोस्तों, उमेश ने कहा, मेरी दवा अब मेरी मौत है। मैं अब अधिक दिन तक नहीं जीऊंगा। मुझे किसी भयंकर रोग के लक्षण लग रहा है। डॉक्टर ने भी यही बताया है। मुझे इस बात का जरा भी भरोसा, मुझे इस बात का बड़ा अफसोस है। मैंने तुम्हें बहुत दुख दिया, मुझे क्षमा करना। उसका पति आगे कहता है, कभी कभी बैठे बैठे मुझे बेहोशी आ जाती है। उमेश इतना कह रहा था कि अचानक उसके हाथ पैर कांपने लगे और उसके पूरे शरीर में सनसनी सी दौड़ गई। उमेश मूर्छित होकर के चारपाई पर गिर पड़ा। दोस्तों, हाथ पैर पटकने लगा, मुंह से लार निकलने लगी, पूरा शरीर पसीने से तरबतर हो गया। पति की हालत बिगड़ते हुए दशा को देख करके पत्नी बीमा अपनी बीमारी भूल गई, क्योंकि दोस्तों काफी दिनों से वह भी बीमार थी। वह एकदम फुर्ती से उठी और उसके मुंह पर पानी के छींटे लगाने लगी, फिर पंखा लगाई, परंतु उमेश ने आंख नहीं खोला। शाम होते होते उमेश का मुंह टेढ़ा हो गया, बायां अंग शून्य पड़ गया, सुन्न हो गया। उसके मुंह से आवाज भी नहीं निकल रही थी। दोस्तों, वह मूर्छित नहीं हुआ था, उसके उसे लकवा मार गया। लकवा का भयंकर रोग से रोगी की सेवा करना आसान काम नहीं है, लेकिन उसकी पत्नी पूरे तन मन से पति की सेवा में लग गई। वह खुद की बीमारी को भूल करके अपने पति की सेवा करने में व्यस्त हो गई थी। दोस्तों, दिनों दिन उमेश की हालत बहुत ही गंभीर होती जा रही थी।
उसकी पत्नी पूरे दिन रात दिन रात पति को थामे बैठी रहती थी। उसके लिए आहार बनाकर देती थी, गोद में लेटाकर दवा पिलाया करती थी। उसके इशारों को ध्यान में समझती थी, ध्यान से समझती थी। दोस्तों, उसकी पत्नी को स्वयं बुखार था, दर्द से सर फट रहा था, फिर भी वह अपने कष्ट को भूल करके पूरे जिम्मेदारी के साथ अपने पति की देखरेख करती थी। दोस्तों, समय बीतता गया लेकिन उसकी हालत में कोई सुधार नहीं आया। उसका दाहिना पैर तो कुछ भी काम ना करने को रह गया था। वह जब बोलता था तो मुंह से टोक ले जैसा आवाज निकलती थी। दोस्तों, सबसे बुरी दशा तो उसके सुंदर चेहरे की हो गई। वह इतना टेढ़ा हो गया था जैसे मानो कोई रबर को घुमा करके टेढ़ा कर दिया करता हो। उसे चलने फिरने की भी ताकत नहीं थी। एक दिन उसने शीशे में अपना टेढ़ा मुंह देखा, मानो जैसे ऐसा कुरूप आदमी उसके जीवन में कभी नहीं देखा हो। उसने उसे लगने लगा था कि ईश्वर ने उसे उसके कर्मों की सजा दी है। वह अपनी पत्नी से धीरे धीरे बोला, मुझे ईश्वर ने मेरी गुरूर की सजा दे दी है। वास्तव में यह मेरी बुराई के बदले है जो मैंने तुम्हारे साथ किया। अब तुम भी मेरे चेहरे को देखकर घृणा से मुंह फेर कर मुझसे उस दुर्व्यवहार का बदला ले सकती हो जो मैंने तुम्हारे साथ किया था। दोस्तों, फिर पत्नी ने पति से प्यार से कहा, सुनिए, मैं तो आपको अभी भी उसी निगाह से देखती हूँ, मुझे आप में कोई फर्क दिखाई नहीं देता। उमेश बोला, बाहरे बाहरे मेरा मोह बदसूरत की तरह है और तुम्हें कोई फर्क नहीं पड़ता। इस चेहरे को लेकर तो मैं घर से बाहर भी नहीं जा पाऊं। ईश्वर ने सचमुच मुझे बहुत कठोर सजा दी है। दोस्तों, उसने बहुत प्रयास किया, कई डॉक्टरों को दिखाया, पर उमेश का चेहरा ठीक नहीं हुआ। उसका चेहरा बड़ा भयानक लगता था। हर कोई उसे देख करके डर जाते थे। फिर कुछ समय के बाद में दवाइयाँ और डॉक्टर के मदद से चलने फिरने लगा। धीरे धीरे उसका चेहरा भी ठीक होने की कगार पर नहीं आया। दोस्तों, पत्नी ने माँ देवी से मन्नत मांगी थी कि मेरे पति अगर चलने फिरने लगे तो मैं देवी माँ की पूजा करूंगी। आज उसी पूजा का उत्सव था। पूरे मोहल्ले की स्त्रियां सज धज करके वहां आईं और गाना बजाना भी हो रहा था। उमेश की पत्नी से गांव की महिलाओं ने पूछा, क्यों बहन, अब तो तुम्हें अपने पति का चेहरा बिल्कुल अच्छा नहीं लगता होगा। पत्नी ने बड़ा सुंदर जवाब दिया, नहीं बहन, मुझे चेहरा तो अच्छा नहीं लगता है, लेकिन मुझे उसके बदले में पति की आत्मा मिल गई है जो रूप से कहीं ज्यादा बढ़कर है। उधर उमेश कमरे में अपने दोस्तों के साथ बैठा हुआ था और अपनी पत्नी और सभी महिलाओं की बातों को बड़े ध्यान से सुन रहा था। तभी उमेश के दोस्तों ने कहा, उमेश, आज तो तुम्हारे घर पर पूरे गांव की सुंदर सुंदर स्त्रियां आई हैं, इनमें तुम्हें सबसे ज्यादा सुंदर कौन सी लग रही है? दोस्तों, तभी उमेश ने अपनी पत्नी की ओर इशारा करते हुए कहा, मुझे तो वही अच्छी लग रही है जो थाली में फूल रख रही है। सभी दोस्त कहने लगे, अरे भाई, लगता है तुम्हारी सूरत क्या बिगड़ी, अब तो तुम्हारी नज़र भी बिगड़ गई है। उसने उसके दोस्तों ने कहा, मुझे तो सबसे ज़्यादा बदसूरत वही मालूम पड़ रही है। तब उमेश ने जवाब दिया, भाई, तुम्हें वह बदसूरत इसलिए लग रही है क्योंकि तुम उसका शरीर देख रहे हो, और मुझे अच्छी इसलिए लग रही है क्योंकि मैं उसकी आत्मा देख रहा हूं। दोस्तों, प्यार दिल से होता है, ना कि चेहरे और सुंदरता से। प्यार उसे कहते हैं जो आपके बुरे से बुरे समय में आकर साथ दे। जैसे उमेश की पत्नी ने अपने पति का साथ दिया। दोस्तों, ईश्वर ने हमें जिस विशेष गुण से नवाजा है उसका उप, उपयोग जन कल्याण के लिए होना चाहिए, ना कि अभिमान के लिए। उस गुण को अपनी ढाल बना करके किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहिए, किसी को निंदा या उसका अपमान नहीं करना चाहिए, वरना यह तो आप जानते ही हैं कि एक दिन उसे भी कहीं ना कहीं नीचा देखना पड़ सकता है। दोस्तों, उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक शेयर कमेंट करना न भूलें। फिर मिलते हैं ऐसे ही नए इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, मोटिवेट करने वाली कहानी के साथ। तब तक के लिए सभी भक्तों को जय श्री राधे, जय श्री कृष्णा, जय हिंद, जय शिव।